हेलो दोस्तों स्वागत करता हूँ आपका जीगे आसी पनुप चैनल पे आज का मुख कोश्चन है किस जानौर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है किस जानौर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है अप्शन A घोरा, अप्शन B शेर, अप्शन C जिराप, अप्शन D उंट, तो इसका राइट एंसर क्या होगा? तो इसका राइट एंसर होगा, अप्शन D उंट, अगला सवाल है, किस देश में कपरो पर अख़वार छपता है? अप्शन A भारत में, अप्शन B अमेरिका में, अप्शन C एस्पेन में, अप्शन D फ्रांस में, तो इसका राइट एंसर क्या होगा? तो इसका राइट एंसर होगा, अप्शन C एस्पेन में, अगला सवाल है, बॉल्ब किस गैस के कारण जलती है? option A, methane gas, option B, nitrogen gas, option C, carbon gas, option D, hydrogen gas तो इसका right answer क्या होगा? तो इसका right answer होगा, option B, nitrogen gas अगला सवाल है, किस देश के लोग साप खाते हैं? किस देश के लोग साप खाते हैं? option A, भारत, option B, Canada, option C, CHIN, option D, Australia तो इसका right answer क्या होगा? तो इसका right answer होगा, option C, CHIN अगला सवाल है, Facebook किस देश की कमपनी है? Facebook किस देश की कमपनी है? option A, भारत, option B, America, option C, Japan, option D, CHIN तो इसका right answer क्या होगा? तो इसका right answer होगा, option B, America अगला सवाल है, कौन सा जीव, 200 वर्षो तक जिन्दा रह सकता है? कौन सा जीव, 200 वर्षो तक जीवित रह सकता है? तो इसका option है, option A, साप, option B, मगरमाच, option C, कच्छुआ, option D, क्या करा? तो इसका right answer क्या होगा? तो इसका right answer होगा, option C, कच्छुआ, अगला सवाल है, राजिव गांधी की हत्या किस वर्षो की गए थी? option A, 1989, option B, 1990, option C, 1991, option D, 1992 तो इसका right answer क्या होगा? तो इसका right answer होगा, option A, 1989, अगला सवाल है, किस देश में बाप, बेटी आपस में साधी करते हैं? किस देश में बाप, बेटी आपस में साधी करते हैं? option A, जपान, option B, कनाडा, option C, भुटान, option D, बंगला देश, तो इसका right answer क्या होगा? तो इसका right answer होगा, option D, बंगला देश अगला सवाल है, भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? option A, यमुना नदी, option B, ब्रहंपुत्र नदी, option C, गंगा नदी, option D, क्रिष्णा नदी, तो इसका right answer क्या होगा? तो इसका right answer होगा, option B, ब्रहंपुत्र नदी, अगला सवाल है, तिरंगे पर असोक चक्र किसने बनाया था? option A, महात्मा गांधी, option B, भगत सिंग, option C, भीम्राव अंबेदकर, option D, जोहर लाल नहरू, तो इसका right answer क्या होगा? तो इसका right answer होगा, option C, भीम्राव अंबेदकर, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, like करें, प्लस comment करें, thank you.